हाय दोस्तों, हम आपको बता दें कि बुधवार से 2 सितंबर 2020 16 दिनी का श्राद्ध पक्ष शुरू हो रहा है। इन दिनों में पितरों के लिए पिंडदान किया जाता है। हर साल पितृपक्ष में बिहार के गया, महाराष्ट्र के नासिक, मध्य प्रदेश के उज्जैन और उत्तराखंड के ब्रह्मकपाल में लाखों लोग पिंडदान करने पहुंचते हैं। इस साल इस महामारी के कारण इस साल हालात काफ़ी बदले से हैं। श्राद्ध, तर्पण आदि के इन प्रमुख तीर्थों से रौनक पूरा गायब है। भारतीय धर्म शास्त्र और कर्म कांड में पितृपक्ष को बहुत महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। इस साल पितृपक्ष की शुरुआत दरअसल एक सितंबर से हो रही है। उसमें पूर्णिमा का श्राद्ध किया जाएगा जो ग्यारह बजे के बाद वो आपको मैं दिखा दूंगा। सितंबर से हो रही जो कि सत्रह सितंबर तक चलेगी। ऐसा माना जाता है कि इसी पितृपक्ष में हमारे पितर या पूर्वज धरती पर आते हैं, इसलिए उन्हें देव स्वरूप माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि पितृपक्ष में किए गए तर्पण, श्राद्ध और दिए गए दान से हमारे पितर प्रसन्न होते हैं और हमारे सांस्कारिक जीवन सुखमय होने का आशीर्वाद देते हैं। ऐसा भी माना जाता है कि पितृपक्ष के दौरान की गई गलती से हम पितृ दोष के आभारी हो जाते हैं। इसलिए पितृपक्ष में इस बात का खास ध्यान रखना चाहिए कि हम कोई ऐसा कार्य इस पितृ पक्ष में न करें जिससे हमें अपने पितरों की नाराज़गी का शिकार होना पड़े। पितृपक्ष के समय अपने द्वार पर किसी का भी अनादर नहीं करना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि हमारे पूर्वज किसी भी रूप में हमारे द्वार पर खड़े हो सकते हैं, इसलिए पितृपक्ष के दौरान अपने द्वार पर किसी भी भिखारी, अतिथि या किसी भी आगंतुक का अनादर नहीं करना चाहिए। पितृपक्ष के समय कोई भी नया सामान नहीं खरीदना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि पितृपक्ष का समय अपने पूर्वजों को याद करने और उनके प्रति शोक दिखाने का होता है। पितृपक्ष में तर्पण करने वाले आदमी को अपने दाढ़ी और बाल नहीं बनवाने चाहिए। ऐसा करने पर पूर्वज नाराज हो सकते हैं। तो फ्रेंड, जैसे कि मैं आपको बता दूं कि ये पितृपक्ष हमारा 2020 का बहुत ही अनोखा होने वाला है, क्योंकि ये स्टाइल बहुत ही शांति है हर जगह देखा जाए तो। ऐसा भी माना जाता है कि पितरों को लोहे के पात्र में जल नहीं देना चाहिए। ऐसा करने के पितर नाराज हो जाते हैं, इसलिए उन्हें पित्तल, फूल या तांबे के बर्तनों में जल दिया जाता है। ऐसी भी मान्यता है कि लोग जो अपने पितरों को जल देते हैं उन्हें इन दिनों किसी दूसरे के घर भोजन नहीं करना चाहिए। दूसरे के घर भोजन करने से भी पितर नाराज हो सकते हैं। पितृपक्ष के दौरान मांस और मदिरा का भी सेवन नहीं करना चाहिए। पितृपक्ष में पितरों का तर्पण करने में पुण्य प्राप्त होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जो दोष बताए गए हैं उन्हें पितृ दोष भी बताया गया है। पितृ दोष के कारण व्यक्ति जीवन में सदैव परेशानी, संकट और संघर्ष बने रहने रहते हैं, इसलिए इस दोष का निवारण बहुत आवश्यक बताया गया है। पितृ पक्ष में श्राद्ध कर्म के जरिए पितरों को आभार प्रकट किया जाता है। ऐसा करने से पितृ प्रसन्न होते हैं और अपना आशीर्वाद प्रदान करते हैं। वही श्राद्ध कर्म करने से पितरों की आत्मा को शांति भी मिलती है। इस पितृ पक्ष में पिंडदान का भी बहुत महत्व है। मान्यता है के अनुसार पिंडदान में चावल, गाय का दूध, घी, गुड़ और शहद को मिलाकर बने पिंडों को पितरों को अर्पित किया जाता है। इसके साथ ही जल में काले तिल और जौ कुसा सफ़ेद फूल मिलाकर तर्पण किया जाता है। श्राद्ध कर, कर्म करने से पितरों की कृपा प्राप्त होती है। पितृ पक्ष में दान देने की परंपरा है। श्राद्ध करने में दोष समाप्त होते हैं। यदि जन्म कुंडली में पितृ दोष है तो यह दोष समाप्त हो जाता है। इससे रोग, धन संकट, कार्य में बाधा आदि समस्याएं दूर होती हैं। श्राद्ध करने में परिवार में आपसी कलह और मनमुटाव नाश हो जाता है। घर के बड़े सदस्य को ये करना चाहिए। जैसे कि अगर देखा जाए पितृ श्राद्ध जो होता है, शास्त्रों में भी माना जाता है कि जो लोग पितृ पक्ष में अपने पूर्वजों का तर्पण और पिंडदान नहीं करते हैं उन्हें पितृदोष लगने का सामना करना पड़ता है। आइए जानते हैं कि पितृ पक्ष के दौरान क्या करना चाहिए और क्या नहीं। तो फ्रेंड, मैं हूं विकास और आप देख रहे हैं Rvs 2vlogs। इसमें मिक्स कंटेंट में डाला करता हूं। आपको कैसा लगा वीडियो, अभी मैं और भी कुछ बताऊंगा, जैसे कि पितृ पक्ष कब स्टार्ट हो रहा है, कहाँ से स्टार्ट होगा, कब कब है, कितने दिन तक है, सत्रह तारीख तक, मतलब आपको सब कुछ बताऊंगा। और वीडियो में एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि मैं कुछ अहम रखता हूँ यार वीडियो का। प्लीज़ हमारा मनोबल बढ़ाने के लिए एक लाइक तो बनता ही है। जैसे कि अगर आप हमारे चैनल पर विजिट किए, अगर पहली बार किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो चलिए मैं बताना चाहूँगा आपको कि क्या-क्या करना चाहिए, क्या-क्या नहीं करना चाहिए पितृ पक्ष के दौरान। जब भी श्राद्ध पक्ष में अपने परिजनों का पिंडदान या तर्पण जैसा अनुष्ठान किया जाता है तब इसमें परिवार के किसी बड़े सदस्यों को करना चाहिए। दूसरा, श्राद्ध पक्ष के दौरान हर दिन सुबह जल्दी स्नान करके स्वच्छ कपड़े पहनकर पितरों को श्राद्ध दें। तीसरा, पितरों का तर्पण करते समय हाथ में कुश घास से बनी अंगूठी पहनना चाहिए। जैसे कि अब आपको चौथा बता दें कि आपको क्या करना चाहिए। पितृ पक्ष में पितरों का तर्पण के दौरान जौ के आटे, तिल और चावल से बने पिंड अर्पण करना चाहिए। पांचवा, श्राद्ध पक्ष में हर दिन बने भोजन को सबसे पहले कौवे, गाय और कुत्तों को अर्पित करना चाहिए। मान्यता है कि पितृदेव में रूप धारण कर भोज करने आते हैं। कौवे को यम का दूत माना जाता है। पितृ पक्ष में ब्राह्मणों को भोजन और दक्षिणा के साथ अग्नि और गुड़ पुराण का पाठ करवाना चाहिए।
और पितृ पक्ष में क्या नहीं करना चाहिए ये भी आप जान लीजिए। फ्रेंड, जैसे कि मैं आपको बता दूं, आपको पितृ पक्ष में क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तो मैं आपको भी बताया पितृ पक्ष में करना चाहिए। तो आपको पितृ पक्ष में क्या नहीं करना है उसके बारे में भी जान लीजिए, और पितृ पक्ष कब से स्टार्ट हो रहा है कब तक है उसके बारे में भी जान लीजिए। शास्त्रों में कहा गया है कि पितृ पक्ष में के दौरान किसी भी तरह का शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इस दौरान न ही किसी तरह का कोई नया सामान खरीदना चाहिए। पितृ पक्ष के दौरान मांसाहारी भोजन नहीं करना चाहिए। पितृ पक्ष में बिना जनेऊ धारण करे पितरों का तर्पण नहीं करना चाहिए। श्राद्ध कर्म के लिए काले तिल का उपयोग करना चाहिए। परिवार में आपसी कलह से बचे, ब्रह्मचर्य का पालन करें। इन दिनों स्त्री पुरुष संबंध से बचना चाहिए। जैसे कि आप समझ पा रहे होंगे मैं क्या कह रहा हूँ फ्रेंड, ये पितृपक्ष है, बहुत ही बारीकी से करना होता है। नाखून बाल एवं दाढ़ी मूछ नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि श्राद्ध पक्ष पितरों को याद करने का समय होता है। यह एक तरह से शोक व्यक्त करने का तरीका है। भौतिक सुख के साधन जैसे स्वर्ण आभूषण, नए वस्त्र, वाहन इन दिनों खरीदना अच्छा नहीं माना गया है, क्योंकि यह शोक काल होता है। पितृपक्ष के दौरान किसी भी परिस्थिति में झूठ न बोलें और कटु वचन से किसी को दुख न पहुंचाएं। पितृ पक्ष के दौरान इस बात का विशेष ध्यान रखें कि घर का कोई भी कोना अंधेरे से न रहे। पितृ पक्ष में कुल की मर्यादा के विरुद्ध कोई आचरण न करें। तो फ्रेंड, आज के लिए सिर्फ मैं आपको बता दूं कि आज का ये जो वही एपिसोड में बताया, सब पितृ श्राद्ध के बारे में बताया कि ये श्राद्ध कैसे किया जाता है, क्या क्या होता है। लेकिन मैं अब आपको बता दूं कि श्राद्ध एक तारीख से शुरू हो रहा है, जो कि सत्रह तारीख तक ख़त्म हो रहा है। एक तारीख को आपको वो पूर्णिमा का श्राद्ध है, जो कि ग्यारह बजे के बाद लगेगा, और दो तारीख से आप श्राद्ध कर सकते हैं, जो कि पूरा दिन रहेगा। वैसे मैं आपको एक सूची बता दे रहा हूँ कि कैसे क्या है कैसे क्या नहीं है, तो इसके लिए आप सुनिए। एक सितंबर को पूर्णिमा है, जो कि नौ पैंतालीस के बाद से स्टार्ट हो जाएगा। दो सितंबर से आपका प्रतिपदा श्राद्ध सुबह ग्यारह बजे के बाद से स्टार्ट हो जाएगा। तीन सितंबर को प्रतिपदा श्राद्ध है, पूरा दिन रहेगा। चार सितंबर को दूसरा श्राद्ध है और पूरा दिन रहेगा। पाँच सितंबर को तीसरा श्राद्ध है, पूरा दिन रहेगा। छः सितंबर को चौथा श्राद्ध है, पूरा दिन रहेगा। सात सितंबर को पाँचवा श्राद्ध है, जो कि पूरा दिन रहेगा। आठ सितंबर को छठा श्राद्ध है, जो कि पूरा दिन रहेगा। छः सॉरी आठ सितंबर को था छठा सितंबर, आपको पूरा दिन रहेगा। और नौ सितंबर को सातवां है, जो कि पूरा दिन रहेगा। दस सितंबर को आठवां है, जो कि पूरा दिन रहेगा। ग्यारह सितंबर को नौवां है, जो कि पूरा दिन रहेगा। और बारह सितंबर को दसवां है, जो कि पूरा दिन रहेगा। और तेरह सितंबर को ग्यारहवां है जो कि पूरा दिन रहेगा। चौदह सितंबर को बारहवां है जो कि पूरा दिन रहेगा। पंद्रह सितंबर को तेरहवां है जो कि पूरा दिन रहेगा और सोलह सितंबर को चौदहवां है जो कि पूरा दिन रहेगा। यही सत्रह सितंबर को अमावस्या का पूरा दिन है श्राद्ध करने के लिए। और आज के लिए सिर्फ फ्रेंड इतना ही, आगे हम और भी वीडियो बनाते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय Bharat। Thanks for watching my channel.